हेलो प्यारे बच्चों कैसे हो आप सब तो स्टार्ट करते हैं XI 6.4 को कोश्चन नंबर 3 बोला गया है find the square root of the following decimal numbers तो भाई इनका क्या निकालना square root दो ही तरीके सीखे थे पहला prime factorization दूसरा division method तो decimal number का हम किसे निकालेंगे division method से तो चले first part हम करते हैं अपना soul और हमने अगर आपको किसी को नहीं आता है division method से कैसे निकालते हैं तो description box में link है how to find square root of decimal numbers मतलब square root how to find square root करके है उसमें मैंने decimal का और जो normally number होते हैं prime factorization division method दोन से सिखाया तो आप उसको जरूर देखना तो first part है हमारा 2.56 तो क्या करते हैं 2.56 ठीक है और दूसरा काम क्या होता है हमारा pair बनाना एक pair ये बन गया और ये अकेला बच गया 2 है तो देखो 1 का square 1 2 का square 4 तो 2 का square तुमारे ज़्यादा हो रहा है तो हम क्या लेंगे 1 1 जा 1 फिर क्या करते थे हम subtract 2 से 1 गया 1 अब अगला pair उतारने से पहले हमको यहां पे एक point दिख रहा है तो हम इस point को यहां से हटाएंगे यहां लगाएंगे और ये पूरा pair 5 6 नीच या गया second step 1 का double क्या होता है 1 plus 1 क्या होगा हमारा 2 अब हम यहां पे यह ऐसा number put करेंगे जिस जैसे माल लीजिए मैं यहां पे बताता हूँ आपको मैंने लिखा यहां पे 2 1 अगर यहां पे 1 रखा तो हम 1 से ही multiply करेंगे तो हमारा 21 यह तो बहुत ज्यादा है बहुत ज्यादा है वह ज्यादा 21 का वह मैंने का 22 रख लो अगर टू तो ही अगर टू रख रहे तो नीचे भी टू रखना होगा अगर 23 रख रहे तो नीचे भी 3 सी multiply करना होगा इस तरह हम क्या करेंगे बार बार चेक तो देखिए calculation easy करने के ल यहां पर 6 है तो 6 की दो ही condition है या तो 4 हो या 6 हो क्योंकि अगर हम 4 की multiply 4 में करेंगे तो 16 लास्ट में 6 आएगा अगर हम 6 की multiply 6 में करेंगे तो 36 लास्ट में हमारी unit digit होगी वो हमारी 6 होगी तो यहां पर 6 है तो हम सबसे पहले क्या लिखते हैं 2 तो यह ही मैंने का 4 रख लो तो 4 into 4 96 लेकिने 156 है तो हम क्या रख के देखते हैं 6 into 6 देखो 26 को अगर हम 6 से multiply करें तो हम सबको answer क्या दिखा 156 तो इसलिए हम यहाँ पर 6 से करेंगे 6 26 6 जा 156 और हमारा answer reminder आ गया 0 तो इसका मतलब 2.56 का square root क्या होता है 1.6 मैं check भी करके दिखाता हूं 1.6 into 1.6 आपका 2.56 आपको दिखे गया तो चलो इसी तरह हम करते हैं second part second part है हमारा 7.29 करने का वही तरीका सबसे पहले pair बनाओ एक pair यह बन गया और यह अकेला बचके 7 है दो को 1 का square 1 अब होत कम है 2 का square 4 ठीक है 3 का square 9 3 का square ज्यादा है तो हम क्या लेंगे 224 क्योंकि divide में या तो बिल्कुल इसक कम ज्यादा नहीं लेते 7 जे 4 मैंस करा 3 अब अगला pair उतार निकली बीच में point आया हटाया यहां लगाया और हमारा 2929 नीचे आ गया अब 2 का double क्या होता है 2 प्लस 2 कितना हो अब वह 4 क्योंकि हम जो भी यहाँ पर number होता उसका double लेते हैं यहाँ पर 1 था तो double उसका 2 हो गया 2 है तो 4 हो गया 4 होता तो 8 हो जाता तो चलिया आगे अब हमको क्या ऐसा number यहाँ पर रखना है जिसे multiply करके हमारा क्या है 329 तो भाई एक ऐसा ही number है खाली 3 क्योंकि देखो 4 पहल से अगर मैं 3 put करूँगा तो answer 129 आया तो गलती है तो अब हम और क्या number रखे 9 आया अब आगे एक 7 है अगर 47 x 7 करते हैं तो तो हमको 3 2 9 answer आया 7 से multiply करेंगे answer क्या आएगा हमारा 329 तो number रखा 7 3 2 9 subtract किया 0 इसका मतलब 7.29 square root होता है हमारा 2.7 अब देखो अब यहाँ पर 9 था ना तो 9 दो ही case में होता अगर 3 x 3 करोगे तो answer 9 आएगा या फिर हम 7 x 7 करेंगे तो 49 अगर हमक आते हैंगे छोटी-छोटी सी ट्रिक हैं जो कोशन को हमारे आसान कर देती हैं तो चलो आगे करते हैं अब पहले answer check करते हैं तो 2.7 x 2.7 बिल्कुल सही पॉइंट्स लगाना भूल गए 2.7 answer आपके सामने 7.29 तो चलिए अब हम अपना third part करते हमारा third part है मैं यहीं कर लूँ के नीचे अगर हमको वीडियो में दिख जाए तो third part क्या है हमारा हमारा third part है 51.84 स्क्वेर रूट निकालना है सबसे पहले इसका पेर बनाना होगा भाही यहां पे चलो अच्छे से दो पेर हमारे बन गए एक इसका एक इसका अब next step क्या होता है चेक करना 51 है तो बाबु 6 का स्क्वेर 36 7 का स्क्वेर 49 8 का स्क्वेर 64 तो देखो 7 का स्क्वेर 49 और हमारा 8 का स्क्वेर 64 अब किसके नजदी के 51 49 के क्योंकि 64 तो ज्यादा हो गया तो 7 7 जा 49 सब्ट्रेक्ट करेंगे कितना हुआ 2 पॉइंट है हटाया उपर लगाया और पूरा 84 पेर नीचे ले लिया अब 7 का डबल करेंगे 7 प्लस 7 14 अब यहां पर लास्ट में 4 है तो 4 किस किस के समा आएगा खा हमने 2 पूट किया तो multiply भी किस से करना होगा 2 से और हमारा 2 रखते ही answer आ गया कितना 284 तो कितने 2 टाइमस 284 सब्ट्रेक्ट करेंगे answer 0 ठीक है hero अब तो हमारा कहने का मतलब 51.84 का square root क्या हुआ 7.2 आप बोलोगे check तो भाई सब check below आप चेक ही पैसे वाला नहीं है 51.84 आपके सामने answer है तो चलिए इसका अब हम 4th part कर लेते हैं 4th part क्या है हमारा 42.25 काम वही सबसे पहले पेर तो 25 एक इसका पेर हो गया एक इसका पेर हो गया ठीक है अब 42 है तो भाई 6 का square 36 7 का square 49 ज्यादा हो गया तो 6 का square ले ले लेते हैं 6 6 जा 36 अब देखिए अब माइनस करेंगे 12 से चार दो 6 हमारा माइनस करके 6 आया अब पॉइंट बीच में हट रहा है यहां लगा दिया अगला पेर 25 नीचे आ गया पॉइंट के बाद 25 पड़ते हैं पर पूरा एक साथ ले रहे तो चलिए 25 बोल दिया objection मत कर देना तो 6 प्लस 6 क्या होता है बच्चो 12 अब यहां पर ल हमारा सही है तो रूट 42.25 का स्क्वैर रूट क्या है है बच्चो 6.5 आपके सामने check करना पड़ेगा भाई तो आंसर क्या है 42.25 अब हमारा LIKE जिखोचा है 5 बारा एक फिट पाइंट में करतेंगे तो पहला काम पेयर बनाओ दूसरा काम repair का तो देखे 6 का स्क्वाइट 36 नहीं 5 का स्क्वाइट 25 तो उसका मतलब हमें क्या लेना होगा बच्चो 555 जा 25 सब्ट्रेक्ट करेंगे 6 आया पॉइंट ने बीच में उंगली की इसको नहीं हा लगा दिया ठीक है यहां पे देखना नहीं है पॉइंट हमको तो हटाना है अगला बिल्कुल सही 6 रखो तो पहले में 4 रखताओ 104 इंटू 4 416 बात नहीं बनी तो यहां पे 10 तो ही 6 रखा और 670 प्लाइए किया आगे आपके सामदे के 636 तो हम क्या लिखेंगे बाबू 106 इंटू 6 is equal to 636 सब्ट्रेक्ट करोगे आंसर पाओगे 0 अब हम बन गए हीरो तो 331. 5.36 का स्क्वेर रूट 5.6 बोलो चेक करो तो भाई बिना बोले मैं चेक कर रहा हूं आपके सामने आंसर है तो हमारा है पकोशन नबर 3 खत्म होता है वीडियो अच्छी लगी हो तो कर दीजिए और चैनल को टक से बेल आल आइकन दबा लीजिए और कोई भी डाउट हो तो क कोमेंट करना ना भूले थैंक्यू वेरी मच्च